उत्तरी इस्राइल बॉर्डर से लेबनान का हिजबुला बिल्कुल भी पीछे हटने को तयार नहीं है आईडियफ ने हिजबुला के कई बड़े कमांडरों को हवाई हमलों में मार गिराया है लेकिन उसके बावजूद भी हिजबुला का होसला कम नहीं हुआ है बलकि अब वो दोगुनी ताकत से इस्राइली सेना के उपर हमले कर रहा है जिसका तोड़ फिलहाल इस्राइल के पास नजर नहीं आ रहा हिजबुला का साफ कहना है कि गाजा से इस्राइली सेना बाहर निकले तब ही ये हमले रुकेंगे और इस सब के बीच हिजबुला ने एक बार फिर से इस्राइल को दो बड़े हमलों से दहला कर रख दिया है बड़ी बात ये है कि ये हमले पांच मिनट के भीतर हुए जिस से इस्राइल जल उठा है सबसे पहले हिजबुला ने 8 जुलाई 2024 को शाम करीब पांच बजे जिब दीन बैरेक्स पर रॉकेटों से हमला किया जो एक दम सटीक रहा और इस हमले के करीब आधा घंटे बाद हिजबुला ने कबजे वाले शीबा फार्म्स के अल राहिब साइट पर गोला बारूच से ताबर तोड हमले कर दिये और जब तक आईडियफ इस हमले से संभल पाती तब तक हिजबुला ने हैगोशरीम सेटलमेंट पर भी कत्यूशा रॉकेट का एक पूरा जथा ही फायर कर दिया और इस हमले के बाद मैतूला सेटलमेंट में हिजबुला ने एक बिल्डिंग पर हमला किया हिजबुला का कहना है कि आईडियफ के सैनिक इस इमारत में पोजिशन्स लिये हुए थे इसके अलावा अलमानारा सेटलमेंट में भी हिजबुला ने खूब गोला बारूद बरसाया है वहीं हिजबुला के इन हमलों के जवाब में इसराइली सेना भी डक्षनी लिबनान पर लगातार हवाई हमले कर रही है और इन हमलों में हिजबुला को भारी नुकसान भी हो रहा है लेकिन सवाल ये उड़ता है कि क्या IDF के ये हमले हिजगुला को रोकने के लिए काफी है तो इसका जवाब है नहीं क्योंकि हिजगुला भी IDF पर उतनी ही ताकत से हमले कर रहा है और पूरे संघर्ष को लेकर अमेरिकी मैगजीन The Atlantic ने एक बड़ा खुलासा किया है मैगजीन ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा कि इसराइल का इलाके में हिजगुला और हमास के खिलाफ पूर्ण विजय का बयान एक खतरनाग धमकी है मैगजीन का कहना है कि इसराइल के युद में जो उद्देश्य है वो अधिक्तम वादी और पहुँच से बाहर है और हिजगुला इस बात को बखुबी समझता है कि वो लंबे वक्त तक एक पारंपर एक सेना से ज्यादा बेहतर तरीके से इसराइल से लड़ सकता है और मैगजीन का ये भी कहना है कि अगर इसराइल और हिजगुला के बीच सीधा युद हुआ तो इस में इराक और सीरिया के लड़ा के भी कूट पड़ेंगे जो आखिरकार इसराइल के लिए एक बुरा सपना साबित हो सकता है और अमेरिका भी इस युद में कूट पड़ेगा जिस से मिडलीस्ट के हालाग और खराब हो जाएंगे मैगजीन का कहना है कि हिजगुला को लेकर इसराइल की बार बार युद की धमकी ये दिखाती है कि वो हिजगुला के लडातों को बॉर्डर इलाके से पीछे धकेलना चाहता है हाला कि इस तरह की कोशिशे अभी तक नाकाम रही है